तो स्वागत है आपका Gyapanacademy के इस बहुत ही ज़बरदस्त Geography के क्लास में। यह class 12 का Geography है। आप लोगों के कमेंट के अनुसार बाबू हम आपका Geography मेरी जिम्मेदारी है कंप्लीट कराना, और बहुत आसान तरीका से आप देखिएगा, आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, टेंशन मत लीजिएगा। देखिए मान लीजिए किसी एग्जाम में आप टेंशन लीजिएगा तो नहीं बन पाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बस वीडियो को देखना है और याद कराने की जिम्मेवारी मेरी, पूरा का पूरा आपका टेंशन मेरा। टेंशन मत लीजिए, हम आपके साथ है, पूरा Gyapanacademy आपके साथ है, ठीक है। बिना देर के क्लास को शुरू करते हैं क्योंकि समय कम है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है भाई? 2011 में जब जनगणना हुआ था, हर 10 साल पर जनगणना होता है, ये तो आप जानते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा हर 10 साल पर होता है। तो 2011 में जो जनगणना हुआ था तो इसमें जनसंख्या कितना था? तो 121 करोड़ था। लेकिन उसके बाद से पता है क्या हुआ, बड़ी मज़ेदार बात है, अनुमान लगाया गया, सभी लोगों ने अनुमान लगाया कि 2025 तक भारत की जनगणना 135 करोड़ पक्का हो जाएगा। पर देखिए हम भारतीयों का क्वालिटी, ठीक है, यहाँ समझिएगा, अभी 2023 ही है, अब 24 हुआ है। 2023 तक ही जब जनगणना हुआ तो पता है कितना हुआ है, 142 करोड़ जनसंख्या हो गया है। अभी ये कब बोले हैं, यहाँ समझिएगा, 25 तक बोला गया है, अनुमान है कि 135 करोड़ हो जाएगा। अभी 23 ही है तो 142 करोड़ है ना, हम लोग कर्मठ व्यक्ति, तो यहाँ समझिएगा ये बातें हो गई हैं। तो 2011 में हमारा 121 करोड़ है। ट्रिक कैसे याद रखिएगा, 11 में 11 से जब गुणा कीजिएगा ना तो 121 होता है। कितना होता है, 100, तो 121 करोड़ याद हो जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ देखिए इस तरह से 2011 के हिसाब से विश्व का दूसरा जनसंख्या वाला देश भारत बना। विश्व में, पूरे विश्व की बात करें तो चाइना में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है और 2 नंबर पे भारत है बाबू, ये आप याद रखिएगा, 2 नंबर पे भारत आता है, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन थोड़ा सा और यहाँ समझ लीजिए कि उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, ये दोनों अमेरिका को अगर मिला लिया जाए, उसके बाद से ऑस्ट्रेलिया को मिला लिया जाए, ये तीन गो इलाका को अगर मिला ले तो उससे भी ज़्यादा जनसंख्या भारत का है, ठीक है। अब यहाँ देखिए भारत में पहली बार jangadna ki suruaat kab hui थी, तो ये भी आपको बता दें कि पहली बार 1872 में जनगणना की शुरुआत हुई, लेकिन ये सफल नहीं रही। तो जब ये सफल नहीं रही, यहाँ समझिएगा, तो क्या हुआ, इसके बाद से 1881 में सफल जनगणना हुई। तो पहली बार जनसंख्या 1872 और नियमित जन, जन, जनगणना कब हुआ था, 1881। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन आपका हो जाएगा ये 18 का, मतलब ये क्वेश्चन नंबर 2 का आपका बी हो जाएगा। अब यहाँ थोड़ा सा बेसिक भी समझ लीजिए, पूरा का पूरा याद हो जाएगा। और हाँ, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, उसको टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ देखिए भारत में पहली बार जनगणना 1800 कब हुआ था, 72 में हुआ था, लेकिन नियमित जनगणना 1881 में हुई। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना में पता है क्या नारा दिया गया? हमारी जनगणना ही हमारा भविष्य है, ये रट लीजिए। 2011 में थीम दिया गया था हमारा जनगणना ही हमारा भविष्य है, ठीक है। और यहाँ देखिए अट्ठा उन्नीस सौ इकतीस में जाति जनगणना हुआ था। कौन सा? जातीय जनगणना, माने जात के आधार पर गिना गया था कि कौन सा जात कितना है, ठीक। अब देखिए जब ये बाबू जनगणना हुआ, आदमी लोग जब गिना गए तो किस तरह काउंटिंग हुआ, पूरा देश को गिन लिया गया। अब गिन लिया गया पूरे भारत को, हम देखें ऐसे मान लीजिए कि थोड़ा देर के लिए भारत है, तो यहाँ पे घनत्व भी तीन सौ बयासी, भारत का घनत्व कितना है, जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी है। ये हम आपको बाद में बताएंगे जनसंख्या घनत्व क्या होता है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझिए। आप लोग आंसर को देख ले रहे हैं इसलिए ऐसे जूम कर दिए। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन है? तो यहाँ पे देखिएगा ना, तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला में उत्तर प्रदेश आएगा। कौन? उत्तर प्रदेश, ठीक, याद रखिएगा। दो नंबर में आएगा महाराष्ट्र, यहाँ पे महाराष्ट्र है ना, दो नंबर में आएगा। और तीन नंबर में आएगा अपना बिहार। तो बिहार वाला रट लीजिए, बिहार जनसंख्या के हिसाब से तीन नंबर पे आता है, ठीक। और चार नंबर पे आता है बंगाल। तो एक, इधर आइए, दो तीन चार, ऐसे ही देखिए तो ऐसे हो रहा है, एक दो तीन चार, ठीक है। वैसे ये चार बन भी जा रहा है, तो याद रखिए बिहार तीन नंबर पे आता है। यहाँ हम आपको लिख भी दिए हैं कि यूपी प्रथम स्थान पे आता है, यूपी माने उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र आता है, तीसरे स्थान पर बिहार और चौथे स्थान पर आता है आपका कौन, पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, थोड़ा जूम आउट कर दें ताकि क्वेश्चन आप अच्छा से पढ़ सके। अगला क्वेश्चन है कि देश में जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का स्थान क्या है। अभी बताए हैं कितना नंबर पे बिहार आता है, तीसरा, पांचवा, तेरहवां या उपयुक्त में से कोई नहीं, तो तीन नंबर पे आता है। कमेंट बाबू करते रहिए और देखिए आप जितना ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, उतने ही स्टूडेंट के पास जाएगा और सभी लोग इसको देखेंगे। तो प्लीज़ आप लोग तो खैर Gyapan Academy के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, थैंक यू सो मच, लेकिन इसको एक बार शेयर भी कर दीजिए, ठीक है, अच्छा लग रहा होगा तो। यहाँ देखिए क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि पहला यूपी हो जाएगा, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा बिहार और चौथा पश्चिम बंगाल। अब अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2011 में भारत की जनसंख्या घनत्व कितना था। तो यहाँ आपको बता दें कि तीन सौ बयासी, ऊपर जनसंख्या घनत्व बताए थे ना, अब आपको बता रहे हैं कि जनसंख्या घनत्व कहते किसको है, इसको गौर से थोड़ा देखिए, जूम आउट तो ये नहीं हो जा रहा है। चलिए जनसंख्या घनत्व किसे कहते हैं, इसको बड़ी प्यार से समझाते हैं। देखिए पूरे भारत में कहीं भी एगो इलाका पकड़ लीजिए, पूरे भारत का एक किलोमीटर का इलाका, कितने किलोमीटर का इलाका, एक किलोमीटर लंबाई और एक किलोमीटर चौड़ाई ऐसे घेर दिया जाए और फिर देखा जाए कि इसके अंदर कितना घन लोग हैं, तो तीन सौ बयासी इसका जनसंख्या घनत्व है। नहीं समझे, मतलब कि जनसंख्या घनत्व कैसे निकाला जाता है, एक किलोमीटर के दायरे में बाउंड्री ऐसे मरवा दीजिए, एक किलोमीटर लंबाई एक किलोमीटर चौड़ाई का घेरवा दीजिए और इसमें जब आदमी को काउंट किया जाएगा भाई कितना घन आदमी है, तो भारत की जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी है, पर किलोमीटर स्क्वायर तीन सौ बयासी है, ठीक। लेकिन अगर बात करें बिहार का, तो बिहार को सिर्फ ऐसे बाउंड्री मार दे एक एक किलोमीटर में, तो ग्यारह सौ दो, किलोमीटर प्रति किलोमीटर स्क्वायर यहाँ पे जनसंख्या घनत्व है, यानी कि एक किलोमीटर के दायरा में एक किलोमीटर ऐसे कर ले तो यहाँ जनसंख्या घनत्व कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ दो, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे यहाँ देखते हैं, भारत में नियमित रूप से जनगणना कब हुआ? एगो तो हुआ था तो बंद हो गया था, ठीक है, बहत्तर वाला, तो इक्यासी में नियमित रूप से जनगणना हुआ था। अब यहाँ क्वेश्चन देखिए, 2011 के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, ग्यारह सौ दो प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर को बिहार में कहीं भी इलाका में घेर दीजिए, आप जाके चावरा में मत घेरिएगा, ठीक है, अनुमानतः तो वहाँ अंदर ग्यारह सौ दो आएंगे। कितने लोग आएंगे, ग्यारह सौ दो आएंगे, ठीक है। ये भारत की जनगणना है, ये उत्तर प्रदेश का जनसंख्या घनत्व है, ठीक है, ये याद रखेंगे आप। और यहाँ पे देखिए, यहाँ आपको लिख भी दिया गया है आंसर में, बिहार का जनसंख्या घनत्व ग्यारह सौ दो, उत्तर प्रदेश का आठ सौ उनतीस, और यहाँ पे देखिए पश्चिम बंगाल का दस सौ उनतीस। तो ये तो याद हो जाएगा, आठ सौ उनतीस, यहाँ भी उनतीस है तो आठ के बाद दस याद रखिएगा, दस सौ उनतीस उत्तर प्रदेश, और बिहार का तो याद रखना पड़ेगा ग्यारह सौ दो। अब आप बताइए कि भारत का पूरा बात करें तो कितना जनसंख्या घनत्व है, तो अभी बताए थे तीन सौ बयासी भारत का, लेकिन अगर बात करें बिहार का तो ग्यारह सौ दो, मतलब कितना घन है ये बात कहा जा रहा है। और एक चीज़ और देखिए, हर जगह घना नहीं है, पर पर्वतीय इलाके में जाइएगा, पहाड़ी इलाके में, तो वहाँ नज़दीक लोग थोड़े रहेंगे, पूरा पहाड़े होता है। अब चले जाइए अरुणाचल प्रदेश, ऐसे सेवन सिस्टर होता है ना भारत में ऐसे, ठीक है, तो इधर अरुणाचल प्रदेश पड़ता है, तो यहाँ पे मात्र एक किलोमीटर ऐसे बाउंड्री मारिएगा ना तो मात्र सत्रह लोग होते हैं, तो वहाँ का जनसंख्या घनत्व सत्रह होता है अरुणाचल प्रदेश का। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में, थोड़ा और ऊपर कर दें, भारत में किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो अभी बता दिए हैं आपको, बताइए अब कमेंट में बताइए, अरुणाचल प्रदेश। और पूरे भारत में सबसे ज्यादा घन लोग कहाँ है, माने घनत्व, तो याद रखिए भारत की राजधानी दिल्ली बहुत घना है ना, तो दिल्ली में सबसे अधिक घन लोग हैं, तो जनसंख्या घनत्व पूरे भारत का दिल्ली में है, ठीक है। यहाँ देखिए, थोड़ा सा यहाँ को देख भी लीजिए, अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम घनत्व सत्रह व्यक्ति प्रति किलोमीटर है, यानी एक किलोमीटर के दायरा में सत्रह किलो सत्रह लोग आते हैं, ठीक। और ये दिल्ली का जनसंख्या घनत्व आपकी किताब में ग्यारह हजार दो सौ संतानवे, अगर एक किलोमीटर इलाका में अगर बाउंड्री मार दीजिएगा तो इसमें अंदर कितना लोग पाए जाएंगे, ग्यारह हजार दो सौ संतानवे लोग होंगे, ये आप याद रखिए। और गूगल पे लिखा है ग्यारह हजार तीन सौ बीस, तो आप अपने किताब का याद रखिएगा, गूगला कभी कभी गलत भी बता देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे कम घनत्व है? केंद्र शासित सात गो होता है ना, अभी मान लीजिए कि आठ गो या नौ नौ गो अभी हो गया है, ठीक है। तो केंद्र शासित प्रदेश जो है, ठीक है, उसमें क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे कम घनत्व, तो देखिए अंडमान निकोबार है, यहाँ पे बड़ी कम घनत्व। जब ऐसे भारत का मैप बनेगा तो इधर ऐसे ऐसे करके बनाया गया होगा, देखिएगा इस तरह से, ठीक है, यही अंडमान निकोबार वाला इलाका है, तो यहाँ बड़ी कम लोग पाए जाते हैं, तो अंडमान निकोबार ये आपका आंसर हो जाएगा, बड़ी कम घनत्व होता है। यहाँ देखिए कमेंट में बताइए कि बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है और भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है। एक बार लिख भी दे रहे हैं, भारत का तीन सौ बयासी और बिहार का ग्यारह सौ दो घनत्व है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार जब लोगों को जनगणना यानी काउंटिंग हुआ था, गिनाए थे लोग, तो वहाँ पे अनुसार जनसंख्या के वार्षिक वृद्धि, फिर वहाँ अनुमान पता है बाबू क्या लगाया गया भारत में कि हर साल भाई कितना प्रतिशत लोग बढ़ रहे हैं। तो याद रखिएगा, इस वैसे आंसर आपको दिख भी रहा है, एक पॉइंट छः चार प्रतिशत लोग हर साल बढ़ रहे हैं, ठीक है, पूरे जनसंख्या का। अब यहाँ पे पूरा का पूरा आपको लिख भी दिए हैं यहाँ पे कि जनगणना, यहाँ पे देखिए जनगणना पहली बार अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मेयो ने शुरू किया था। कब शुरू किया? लॉर्ड मेयो ने। अभी 2023 के जनगणना के अनुसार एक सौ बयालीस पॉइंट आठ छः करोड़ जनसंख्या हो गया है। बाप रे बाप, इतना जनसंख्या, हम लोग एक नंबर पे आ गए हैं पूरे विश्व में, ठीक है। यहाँ देखिए जब एक बार बहुत पहले काउंटिंग हुआ था, यहाँ देखिए, यहाँ पे किस जनगणना दशक में भारत की दशकीय जन, जनसंख्या वृद्धि सबसे अधिक दर्ज हुई। जब जनगणना हो रहा था तो 1971 में जब जनगणना हुआ ना, तो हर साल 10 साल पे होता है ना, तो दशकीय इसीलिए बोलते हैं उसको, दशकीय जनसंख्या 1971 में बड़ी ज़्यादा बढ़ गया था। लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जब जनगणना हो रहा तो किस साल जनगणना घट गया, यानी लोगों की संख्या घट गई, हर 10 साल पर गिनाते हैं लोग, ठीक। तो एक 10 साल पर ऐसा समय आया था ना कि पता है पिछले साल से उसके आने वाले साल में लोग घट गए, क्योंकि बीमारी उमारी बड़ी ज़्यादा होती तो बड़ी ज़्यादा लोग मरे थे, तो वो 1921 में लोगों की संख्या घट गई थी, ठीक है। और 1971 में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, लगभग 24% ज़्यादा हो गया था, ठीक है। तो यहाँ देखिए लिखे है ना, 1921 में जनसंख्या वृद्धि दर क्या हो गया था, वृद्धि दर कम हो गया था। क्या हो गया था? कम हो गया था, लिख लीजिएगा। इस कम को कहते हैं स्थिर प्रस्थान। क्या बोलते हैं? स्थिर प्रस्थान। याद रखिएगा 1921 में कम हो गया था और 71 में बढ़ गया था। तो ये आपको याद हो गया। अब यहाँ पे तब याद हो गया तो थोड़ा आंसर भी बता दीजिए। निम्न में से किस दशक में भारत की जनगणना में नकारात्मक वृद्धि हुई थी, माने बढ़ा ही नहीं था, 1921 में, ठीक। 2025 के अनुसार अगर बात करें तो विश्व में विश्व विकास रिपोर्ट, ये रिपोर्ट किसने दिया था? विश्व विकास रिपोर्ट ने भारत को जनगणना को काउंटिंग करेगा और उन्होंने बताया था कि 2025 तक हमारी जनसंख्या कितनी हो जाएगी, 135 करोड़ हो जाएगी। लेकिन 25 तक कौन कहे हम लोग देख 2023-24 में ही कितने हो गए, 142 करोड़ हो गए। इतना अच्छा प्रोडक्शन है, ठीक है। यहाँ देखिए खाली जनसंख्या बढ़ रहा है, बाकी कुछ नहीं बढ़ रहा है।
अब बात करते हैं कि युवा किसे कहते हैं। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय युवा नीति कब शुरू किया, ये क्वेश्चन है। तो फरवरी 2014 में शुरू किया। ये नीति क्या करती है आखिरकार, तो ये बताती है कि कितना वर्ष से कितना वर्ष तक लोगों को युवा कहा जाता है, बच्चा कहा जाता है, यही सब। तो ये फरवरी 2014 में ये सब हुआ था, ठीक है। यहाँ पे आपको लिख भी दिए हैं, इसको आप याद कर लीजिए। देखिए तो बाबू इसका नोट्स आपको मिल जाएगा बाबू टेलीग्राम पर, टेंशन नहीं लेना है। राष्ट्रीय युवा नीति 2014 के अनुसार 15 वर्ष से लेके 29 वर्ष तक के जितने भी युवा हैं उन्हें क्या कहा जाता है, युवा। मतलब जितने भी लड़के या लड़कियां उन्हें युवा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, युवा। उसके बाद से सरकार ने एक और उसके अगले साल नीति अपनाया, समझिएगा, कौशल विकास। एक मिनट, हाँ अब देखिए थोड़ा और जूम आउट करने दो। यहाँ देखिए तो ये वाला देखिए, कौशल विकास तथा उद्यमी नीति जो है ये 2015 में लागू हुआ था, इसको भी आप याद कर लीजिए। वैसे नीचे क्वेश्चन भी वही है कि भारत सरकार ने कौशल विकास और उद्यमिता की नीति कब लागू की, तो 2015 में लागू की। तो उम्मीद करते हैं कि ये सभी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो हमको एक क्वेश्चन आप जवाब दीजिए, ठीक है। जवाब क्या देना है, ठीक है, राष्ट्रीय युवा नीति, राष्ट्रीय युवा नीति कब लगाया गया, पहला क्वेश्चन का जवाब। दूसरा क्वेश्चन आप, कौशल और उद्यमी योजना की शुरुआत कब हुई थी, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन का जवाब। तो इसका हो जाएगा 2014, बता भी दे रहे हैं, इसका 2015। लेकिन bharat ka jansankhaya ghanatv कितना है इसको आप कमेंट में बताइए, और बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये पूरा का पूरा समझ में आया होगा, आया होगा ना। तो आप लोग तो खैर शेयर करते हैं, उसके लिए मैनी मैनी थैंक्स, लेकिन और ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने अड़ोसन पड़ोसन सबको शेयर कीजिए, ठीक है। तो ये आज का पहला क्लास रहा, कैसा रहा इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा बाबू, ठीक है। और इसके बाद वाले में बहुत सारा क्वेश्चन मिलेगा, बहुत सारा क्वेश्चन का आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। और आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, याद कराने की जिम्मेवारी मेरी है, ट्रिक आपको हम देंगे और पूरा याद हो जाएगा। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही शानदार क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, खुदा हाफिज।